Road safety world T twenty series में भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच खेले गए मैच में टीम इंडिया के दिग्गज बल्लेबाज युवराज सिंह ने एक बार फिर छह छक्के लगाकर साबित कर दिया है कि आज भी वह भारत ही नहीं, बल्कि विश्व के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज हैं। दोस्तों, अगर आप भी सिक्सर किंग युवराज सिंह के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। युवराज सिंह की इस तूफानी पारी को देखकर एक बार फिर आईसीसी T20 world cup 2007 की याद ताज़ा हो गई। युवराज सिंह एक बार फिर T20 cricket में एक ओवर में छह छक्के लगाने के काफी करीब थे। हालाँकि चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरे युवराज सिंह बेहद ही धीमी बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन पारी के 18वें ओवर की पहली गेंद के बाद मैदान पर दिखा युवराज सिंह का तूफान। आपको बता दें कि 18वें ओवर की दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवीं गेंद पर लगातार चार छक्के जड़कर सिक्सर किंग युवराज सिंह ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि आज भी वह एक ओवर में छह छक्के लगाने की क्षमता रखते हैं। युवराज सिंह के इस तूफानी पारी के बाद माना जा रहा है कि एक बार फिर आईपीएल में उनकी वापसी हो सकती है। आपको बता दें कि पहले बल्लेबाजी करने उतरी इंडिया लेजेंड्स की शुरुआत बेहद ही खराब रही। पारी की शुरुआत करने उतरे वीरेंद्र सहवाग से भारतीय फैंस को तूफानी पारी की उम्मीद थी, लेकिन वीरेंद्र सहवाग मात्र छह रन बनाकर आउट हो गए। इसके बाद मैदान पर बल्लेबाजी करने उतरे युवराज सिंह ने तूफानी बल्लेबाजी कर तहलका मचा दिया। मात्र 22 गेंद पर नाबाद बावन रनों की इस ऐतिहासिक पारी के दौरान युवी ने दो चौके और छह शानदार छक्के जड़े। इस रोमांचक मैच में इंडिया लेजेंड्स की बल्लेबाजी के दौरान आकर्षण का केंद्र बने रहे छक्कों के बादशाह युवराज सिंह। युवराज सिंह की तूफानी बल्लेबाजी देखकर दक्षिण अफ्रीकी गेंदबाज मैदान में ही रो पड़े। युवराज सिंह के इस धमाकेदार बल्लेबाजी के बाद आईसीसी T20 world cup के लिए उन्हें टीम इंडिया में शामिल करने की भी मांग उठ रही है।